अंदे मात्रम ये दीदी हैं जो पीछे 10-15 दिन पहले आई थी इनके पेट में समस्या था ये खुद ही बताएंगे इंको क्या-क्या तकलीफ था क्या-क्या तकलीफ दीदी आपकी पेट में दरद था और उसके बाद कई दिन से जाक्टर के जा रहे थी एक बार गई दल साट आठ अजार लगड़े एक बार गई दसन हजार तक लगड़े कोई फाइदा नहीं हुगा तिर्वी रूख रूख के दरद हो रहा था अजम आये यहां पे तो यह हमें रसोए घरे अजिए बताए उसके बाद उखाए दो दिन बस उसी में सही हो गया घर की चीजे में क्या क्या लिये अब है घर की जीरा जमाईं खड़ी भनिया में तो शोट और नमक इसका वो तीन से चार बार पांट से छे वार खाए और लिए जमाईं आप उसका लिए नमक का पी यह किने दीन में ठीक हुग है अजय कितने महिनने से था तने महिने तहiras के थांड जड़े तक अधसी एंदर और शौर पेरेशन क्राएं तब से हूँ था उसके वासे नहीं हो रहा था पहले किसी का उपरेशन करायत है तो उसकी पेट में दर्द चालू हो गया था उसके पहले पेट में दर्द नहीं था कितनी उमर है आपकी हमारी होगी 30 ठीक है बंदे मातरम बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना अनुभव सेयर किया आपके अनुभव के सुनने के बाद दूसरी बेहनों को दूसरी जो बेहने हैं ना उन सभी को रसोईगर के प्रती विश्वास बढ़ेगा कि हमारे रसोईगर में पढ़े ह मसाले सिर्फ मसाले नहीं हैं वो हमारी लिए दवा भी है जुरुरत पढ़ने पर हम उसे दवा की तरह इस्तमाल करके हम अपनी तकलिफों को दूर कर सकते हैं